हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Reena masala A-kitchen में। आज मैं आपके साथ पनीर की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे हम आसानी से बनाएंगे और इसका ग्रेवी का टेक्सचर एकदम दानेदार ढाबे की तरह देखने में लगेगी और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो मैं यहाँ आपको सर्व करके दिखाती हूँ ये किस तरह से बनी हुई है। इस तरह की पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ 300 ग्राम पनीर लिया है। ये डेयरी वाली पनीर है और इसे हमने अपने इच्छा अनुसार अपने मनपसंद टुकड़ों में काट लिया है। ग्रेवी बनाने के लिए हमने एक मीडियम साइज़ के प्याज को कद्दूकस कर लिया है, एक बड़े टमाटर को भी कद्दूकस कर लिया है, दो हरी मिर्च लिया है, 10 से 15 लहसुन की कली। और सबसे पहले लहसुन की कली को हम पेस्ट बनाएंगे। तो यहाँ मैंने बाउल में लहसुन की कली को निकाल लिया है, आधी इंच अदरक लिया है और धनिए के पीछे के हिस्से के डंठल को भी ले लिया है। इन सब का हम दरदरा पेस्ट तैयार करेंगे और बाकी के अदरक लहसुन को हम बारीक कूट लेंगे। सूखे मसाले में हमने एक बड़ी इलायची, तीन लौंग, दो तेज़पत्ता, एक teaspoon जीरा और एक दालचीनी के टुकड़े लिए हैं। यहाँ मैंने ग्रेवी को थिक करने के लिए आधा स्पून बेसन लिया है। ये कच्ची बेसन है। तो सबसे पहले कढ़ाई को हीट करेंगे और इसमें हम आधा स्पून बेसन को ड्राई रोस्ट करेंगे ताकि इसमें कच्चेपन दूर हो जाए। इसे हम ज़्यादा नहीं भूनेंगे, सिर्फ खुशबू आने तक ही भूनेंगे। फिर इसी कढ़ाई में हमने सरसों तेल डाल लिया है। अब इसमें हम साबुत गरम मसाले का तड़का लगाएंगे और कद्दूकस किया हुआ प्याज को हम भूनेंगे। आप चाहे तो यहाँ प्याज को बारीक काट भी सकते हैं। तो मैंने यहाँ मोटे वाले ग्रेटर से कद्दूकस किया है। अब इसमें हम बारीक कुटा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और दो हरी मिर्च को रफली तोड़कर डाल देंगे। प्याज भुनने के बाद हम इसमें कद्दूकस किया हुआ टमाटर डालेंगे। यहाँ मैंने टमाटर का पेस्ट नहीं लिया है। कद्दूकस करने से टमाटर के छिलके ईज़िली अलग हो जाते हैं और मुंह में नहीं आते, तो यहाँ मैंने कद्दूकस किया है। टमाटर और प्याज को गलाने के लिए हमने यहाँ नमक का इस्तेमाल किया है। यहाँ मैंने स्वाद के अनुसार डाला है। मसाले में हमने एक बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच Haldi powder डाला है। अब इसमें हम बेसन डालेंगे और इन सबको भूनेंगे। अब इसमें हम अदरक लहसुन और धनिए के डंठल का पेस्ट डालेंगे और इसे भी अच्छे से भूनेंगे। इन सब की मसालों की क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। थोड़े से पानी डालकर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और तेल छोड़ने तक अच्छे से इसे भून लेंगे।
अब ये अच्छी तरह से भुन चुकी है। अब इसमें हम एक गिलास पानी डालेंगे। यहाँ मैं रोटी के लिए बना रही हूँ तो मैंने यहाँ एक गिलास पानी डाला है। ग्रेवी खोलने के बाद हम इसमें कटे हुए पनीर के टुकड़े को डाल देंगे और दो से तीन मिनट ढककर हल्की आंच पर पकाएंगे ताकि पनीर हमारे सॉफ्ट हो जाए। अगर आपको कच्ची पनीर पसंद ना हो तो पहले ही पनीर को तल लें। पाँच मिनट के बाद हम इसे ओपन करके देखेंगे तो पनीर हमारी पक चुकी है। तो चलिए इसके ऊपर हम धनिया पत्ता से गार्निश करते हैं और इसे बाउल में सर्व करते हैं। यहाँ मैंने सब्जी को बाउल में सर्व कर लिया है। ये देखने में बहुत ही टेस्टी लग रही है, लुक से भी और खाने में भी। इसके ऊपर मैंने कुछ धनिया पत्ते डाल दिए हैं। यहाँ हमारी पनीर एकदम सॉफ्ट है। मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल बटन को प्रेस करना ना भूलिएगा। Thank you.